स्वागत है आपका हमारे चैनल Tech Blaze में, और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ एक ऐसे smartphone का रिव्यू जो आजकल बहुत चर्चा में है, बहुत ही ज़्यादा लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं, और वो है InfinixZero8i। तो InfinixZero8i का रिव्यू करते हैं शुरू, लेट्स रोल। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो फ़ोन है InfinixZero8i, ये काफ़ी चर्चा में रहा है। काफ़ी सारी टेक वेबसाइट, बड़ी-बड़ी टेक वेबसाइट के ये फ़ोन ऑफ द वीक और फ़ोन ऑफ द मंथ रह चुका है इस प्राइस सेगमेंट में। तो प्राइस सेगमेंट की बात अगर मैं कर ही रहा हूँ तो पहले इसका प्राइस ही डिस्कस कर लेते हैं। ये मार्केट में इस वक्त पंद्रह हज़ार रुपये में अवेलेबल है, लेकिन वही बात है, आप अगर किसी सेल का इंतज़ार करते हैं तो दस परसेंट पंद्रह परसेंट ऑफ होता है और ये मिनिमम तेरह हज़ार रुपये तक अवेलेबल होता है मार्केट में। और तेरह हज़ार रुपये में मेरे तरफ से आप इसे आंख बंद करके बस ख़रीद लीजिए, बहुत बढ़िया फ़ोन है। और तेरह हज़ार रुपये का मतलब ये है कि इन्फिनिक्स ने थोड़ा सा अपना प्राइस गेम जो है उसे अप करा है। इन्फिनिक्स बजट फ़ोन बनाता है और अच्छे फ़ोन बनाता है, हम सबको पता है, काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कराता है, काफ़ी सारे फीचर ऐसे प्रोवाइड कराता है जो बजट फ़ोन्स में हमें देखने को कम मिलते हैं। तो ये बजट फ़ोन ही है, तेरह हज़ार रुपये में बजट फ़ोन ही की कैटेगरी होती है, लेकिन इसको थोड़ा सा इसके प्राइस बढ़ाए गए हैं, पंद्रह हज़ार रुपये इसका प्राइस करा गया है, लेकिन इसके अंदर फीचर भी काफ़ी सारे बढ़ाए गए हैं। सबसे पहले इसके अंदर आपको क्वाड कैमरा मिलता है, साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर वाला बटन है और वो फिंगरप्रिंट सेंसर है, और आपको एक बड़ी डिस्प्ले मिलती है, और इस सेगमेंट में सबसे बड़ी डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट एट फाइव इंच की display, dual punch hole camera आपको मिलता है सेल्फी, और आपको एक अच्छी बैटरी मिलती है, बड़ी बैटरी पैंतालीस सौ एम एच की। तो सबसे पहले अगर मैं इसके डिज़ाइन के बारे में बात करूं तो डिज़ाइन भी आपको एक बहुत अच्छा डिज़ाइन मिलता है। आप जैसे देख सकते हैं इसमें पहली बात तो कुछ अलग है, कैमरा मॉड्यूल जो है वो थोड़ा सा अलग शेप का है, रोम्बस शेप कह सकते हैं हम इसे, क्वाड कैमरा है, फ्लैश लाइट है, सिमेट्रिकल है, और इसका जो बॉडी डिज़ाइन है इसको इन्फिनिक्स अपने फ़ोन्स के जो डिज़ाइन को उनका नाम है वो है जेम कट डिज़ाइन, तो ये भी इनका एक जेम, जेम कट डिज़ाइन है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि जो फिनिश है वो मेटलिक है, मतलब देखने में ऐसा लगता है कि ये मेटल जैसा है कुछ, लेकिन ये है असल में प्लास्टिक, और फील भी प्लास्टिक ही होता है हाथ में, कोई ऐसा नहीं है कि मेटल है, प्लास्टिक है लेकिन मेटल जैसा ही फील हो रहा है। फील प्लास्टिक होता है लेकिन देखने में आ, एक टाइम को हमें ऐसा लगता है कि क्या ये मेटल का बना हुआ है। और आपको ड्यूल टोन फिनिश मिलती है, ऊपर की तरफ थोड़ा सा डार्कर है, नीचे लाइटर है। और ये जो इस वक्त मेरे हाथ में है ये सिल्वर कलर है, इसका ब्लैक कलर भी अवेलेबल है, और दोनों ही कलर मुझे काफ़ी अच्छे लगे, और सिल्वर मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। अगर दोनों में से एक की बात करी जाए तो सिल्वर ज़्यादा अच्छा है। और क्रोम प्लेटिंग मिलेगी आपको चारों तरफ, और चारों तरफ की जब बात हो ही रही है तो जैसा कि मैंने आपको बताया साइड में आपको मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर।
तो कि बहुत ही अच्छा काम करता है, बहुत ही तेज़ काम करता है। और साइड में फिंगरप्रिंट होने का फ़ायदा ये होता है कि हम उस तक आसानी से पहुंच सकते हैं, वो हमें दिख रहा होता है। लेकिन अगर रियर साइड में एक फिंगरप्रिंट सेंसर होता है तो जनरली जैसा कि इसका कैमरा आप देख सकते हैं बीच में है, तो इसके नीचे जस्ट बीच में फिंगरप्रिंट सेंसर होता है। अगर इसके रियर में होता तो ज़्यादातर ऐसा होता है क्योंकि हमें फिंगरप्रिंट सेंसर दिख नहीं रहा होता, हम उसे टच करते हैं तो कभी-कभी हम कैमरे को भी टच करते हैं, जिसकी वजह से हमारा कैमरा गंदा हो जाता है, उस पर फिंगरप्रिंट्स आ जाते हैं। तो और हमारा जो बैक का जो लुक होता है वो भी मेरे हिसाब से फिंगरप्रिंट सेंसर से थोड़ा सा मतलब ख़राब सा लगता है, मतलब इतना अच्छा नहीं लगता। बैक बिल्कुल क्लीन होती है अगर वहाँ पे कोई फिंगरप्रिंट सेंसर ना हो, साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर हो, वरना तो अपना फेस अनलॉक है ही जो कि इसके अंदर अवेलेबल है, जो कि बहुत अच्छा काम कर रहा है क्योंकि यहाँ पे आपको ड्यूल कैमरे का सपोर्ट है, जिसके अंदर से जो मेन कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल का है और दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, जिससे अच्छी सेल्फीज क्लिक की जा सकती हैं। और अगर कैमरे की बात हो ही रही है तो रियर साइड में जो फ़ोन का मेन कैमरा होता है वहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है विथ 48 मेगापिक्सल मेन सेंसर। और इसका डे लाइट में तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है, नाइट मोड भी अवेलेबल है और एक फ्लैश भी है, क्वाड फ्लैश है, तो फ्लैश भी काफ़ी ब्राइट है। और मैंने पहले ही बताया कि मुझे इसका कैमरा मॉड्यूल थोड़ा अच्छा लगा, ये चकोर नहीं है, चकोर हो सकता था लेकिन इन्होंने कुछ अलग करा, इसे थोड़ा सा रोम्बस शेप दिया है जो कि काफ़ी बेहतर है। और इस कैमरे का एक फ़ीचर या एक खासियत जो मुझे बहुत अच्छी लगी वो ये है कि इस कैमरे में, इस फ़ोन के कैमरे में वीडियो स्टेबलाइजेशन बहुत ही अच्छा है। बाकी किसी भी ब्रांड का इस रेंज में फ़ोन हो उन फ़ोन से बहुत ही बेहतर वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको मिलता है, चाहे वो फ्रंट कैमरा हो या फिर रियर कैमरा हो, और दोनों ही से आप एच डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये भी एक अच्छी बात है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं अब इसके इंटरनल पावर की कि इसके अंदर क्या है, ये तो बाहर की बात हो गई, कैमरों की बात हो गई, अब ज़रा अंदर के दम की बात की जाए तो अंदर से भी ये काफ़ी दमदार है। इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम मिलती है जो कि काफ़ी मैं कहूँगा मोर देन सफिशेंट इस रेंज में, क्योंकि इस रेंज का फ़ोन हम कोई बहुत ही ज़्यादा हैवी वर्क्स के लिए नहीं लेते। तेरह से पंद्रह हज़ार में जनरल फ़ोन होता है, ऑलराउंडर सब कुछ थोड़ा थोड़ा सब करते हैं, थोड़े गेमिंग करना है, फोटोग्राफी सब कुछ, तो उस हिसाब से आठ G B RAM more than sufficient होती है। तो आपको यहाँ पे आठ जी बी रैम मिलती है, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है और प्रोसेसर मिलता है MediaTek Helio G ninety T processor, जो कि एक मिड रेंज गेमिंग प्रोसेसर है, एक अच्छा प्रोसेसर है मिड रेंज गेमिंग के लिए। और गेमिंग इस आप कर सकते हैं। और हाँ, एक बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, गेमिंग की बात आई तो मुझे अचानक से वो बात याद आई कि आपको यहाँ पे 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है और 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट मिलता है, जो आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को थोड़ा सा और बेहतर बनाता है और अच्छा बनाता है। और इसी एक्सपीरियंस में चार चांद लग जाते हैं इस डिस्प्ले की वजह से। डिस्प्ले बड़ी है तो मुझे पर्सनली गेमिंग बड़ी डिस्प्ले पे पसंद है। फ़ोन वैसे मुझे इतने बड़े साइज़ के नहीं पसंद, मैं थोड़ा छोटे साइज़ को प्रीफर करता हूँ, लेकिन गेमिंग के वक्त बिगर द बेटर. खैर, तो MediaTek Helio G ninety processor की हम बात कर रहे थे, तो जैसा कि मैं बता रहा, जैसा कि हमने शुरू में बोला कि इन्फिनिक्स ने थोड़ा सा प्राइस को भी बढ़ाया है, तो प्राइस सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि प्राइस को ही बढ़ा दिया, बाकी चीज़ें भी बढ़ाई हैं। आपको पहले इसके किसी फ़ोन में मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी प्रोसेसर नहीं देखने को मिला, इन्होंने इसके अंदर इसे इंट्रोड्यूस कराया और काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, इस रेंज के लिए काफ़ी बेहतर है। और फ़ोन के बॉटम में आपको तीन चीज़ें देखने को मिलती हैं, एक्चुअली चार हैं, एक माइक भी है लेकिन हम उसे नहीं गिन रहे हैं, हम तीन मेन चीज़ों को देख रहे हैं। एक तो पहली चीज़ है 3.5 पॉइंट फाइव एम एम ऑडियो जैक। जी हाँ, अभी भी इसका वजूद कायम है, बजट रेंज में हमें देखने को मिलता है, काफ़ी फ़ोन से गायब हो चुका है। इसके बाद हमें मिलता है टाइप सी। अब ये चीज़ वजूद में नहीं आई है, पहले हमें माइक्रो यूएसबी मिलती थी लेकिन अब हमें टाइप सी देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी बात है। टाइप सी, क्योंकि हमारे जितने भी डिवाइस हैं, एयरफोन्स, वॉचेस, सब टाइप सी से आते हैं, तो एक ही टाइप के यूएसबी से अगर सब रहें तो हमारे लिए थोड़ी आसानी होती है, एक जनरल यूज़र के लिए आसानी होती है। और टाइप सी एक अच्छी अपग्रेड है बजट फ़ोन्स में। और इसके अलावा में आपको मिलती है स्पीकर ग्रिल। और स्पीकर ग्रिल की बात हो ही रही है तो मैं आपको बता दूं, आपको यहाँ पे मिलता है D T S surround sound, और इस फ़ोन का साउंड काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लाउड है और क्लियर भी है। और क्योंकि अभी हमने टाइप सी के बारे में बात करी जो कि यहाँ पे अवेलेबल है डाटा ट्रांसफ़र के लिए या फिर चार्जिंग के लिए, और चार्जिंग की बात हो ही रही है तो ये फ़ोन सपोर्ट करता है 33 watt super charging, fast charging जो आप इसे कहना चाहें। बस मुद्दे की बात यह है कि ये जल्दी से चार्ज हो जाता है। और इसकी जो बैटरी है वो थोड़ी सी डाउनग्रेड या फिर डिसअपॉइंटेड कहेंगे कि पैंतालीस सौ एम ए एच की। अब पैंतालीस सौ M A H, forty five hundred M A H एक अच्छा नंबर होता है, एक बड़ी बैटरी होती है, लेकिन इन्फिनिक्स ने हमारी आदत ख़राब कर दी है, पाँच हज़ार छः हज़ार बैटरी होना उसमें आम बात थी। तो पैंतालीस सौ एम ए एच सुनने में थोड़ा सा अजीब लगता है, लेकिन इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है जो दूसरे में नहीं मिलती, दूसरे इन्फिनिक्स के फ़ोन्स में, बजट फ़ोन्स में, तो वो उसे कहीं ना कहीं ओवरकम कर लेता है। ये जब बहुत जल्दी चार्ज होता है, thirty three watt fast charging एक अच्छी पावर की फास्ट चार्जिंग है बजट फ़ोन के लिए। और यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट मिलता है एक्स ओ एस सेवन के रूप में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि एक्स ओ एस जो है वो इन्फिनिक्स का अपना वर्जन है जो एंड्रॉयड बेस्ड होता है, जिसका एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ है, बहुत हाई एंड एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। हम उसके बारे में ये नहीं कह सकते कि बेकार है, ठीक है, बढ़िया है। और थोड़ी सी गुंजाइश है उसे और अपग्रेड करने की और अच्छा बनाने की, जो धीरे धीरे कंपनी कर भी रही है। इसके अलावा बहुत सारे छोटे छोटे फीचर्स हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे ड्यूल बैंड वाईफाई सपोर्ट मिलता है, ब्लूटूथ का वर्जन 5.0 आपको यहाँ अवेलेबल है, जो कि एक अच्छा अच्छी बात है। इसके अलावा फ़ोन के लेफ़्ट साइड में सिम ट्रे है और सिम ट्रे में आप आ, दो सिम और एक मेमोरी कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं सेम टाइम पे। और मेमोरी कार्ड जो आप यहाँ पे लगा सकते हैं, मतलब जो आप इसकी स्टोरेज बढ़ा सकते हैं, वो आप दो सौ छप्पन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। तो 128 तो आपको इसमें मिलती है, आप उसे एक्सपेंड कर सकते हैं टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको इसके हर फीचर के बारे में बता दिया। अगर कोई चीज़ मुझसे मिस हो गई बाई चांस, या किसी चीज़ के बारे में आप स्पेशली इस फ़ोन के बारे में जानना चाहते हैं, किसी एक ख़ास फीचर के बारे में कोई बात ऐसी, आप इसे ख़रीदने की सोच रहे हैं और आप उस बारे में जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। फ़िलहाल प्राइस मैं आपको इसका पहले ही बता चुका हूँ, लिंक अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसे दे दूँगा। लेकिन मैं अगर अपना ओपिनियन, अपना फाइनल वर्डिक्ट फ़ोन के बारे में देना चाहूँ तो ये एक अच्छा फ़ोन है और ये आ, सिर्फ मेरा कहना नहीं है, ये इसके जितने भी रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं एक अच्छे रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं, क्योंकि इसकी स्पेसिफिकेशन भी अच्छी है, डिज़ाइन भी अच्छा है और इन्फिनिक्स ने उसकी हॉट सीरीज़ और नॉट सीरीज़ जो आती है पहले से ही, उसके ज़रिए काफ़ी अच्छी मार्केट में अपनी वैल्यू बना ली है और अब उस वैल्यू का उसे फ़ायदा हो रहा है। तो अगर आप एक अच्छा फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं, एक अच्छा बजट फ़ोन दस हज़ार से ऊपर, तो ये एक अच्छी डील हो सकती है आपके पोको से कंपेयर करने के लिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपसे जल्द मुलाकात होगी एक नई रिव्यू वीडियो के साथ।